दोस्तों, आरसीबी से मिली शर्मनाक हार के बाद जैसे ही Gt की टीम प्लेऑफ से बाहर हुई तो उनके head coach Ashish Nehra shubhman Gill पर काफी ज्यादा भड़क गए। जी हां दोस्तों, आरसीबी और गुजरात टाइटंस के बीच खेले गए मुकाबले में आरसीबी ने टॉस जीतकर पहले तो गेंदबाजी करना चुना। उनका यह निर्णय आरसीबी के लिए बेहद ही अच्छा साबित हुआ। आरसीबी के शानदार गेंदबाजी के सामने गुजरात के टॉप ऑर्डर एकदम ध्वस्त हो गए। गिल, शाह, साई सुदर्शन जैसे बल्लेबाज तो 10 का आंकड़ा भी ना छू सके और जैसे तैसे गुजरात टाइटंस महज एक रन बना पाई, जो कि इस सीजन के हिसाब से बेहद ही छोटा टारगेट था। जब आरसीबी के बल्लेबाज विराट कोहली और फाफ डू प्लेसिस मैदान में आए तो इन दोनों बल्लेबाजों ने तूफानी अंदाज में केवल 35 गेंदों पर बयानवे रन ठोक दिए थे। हालांकि उसके बाद 117 रनों के अंदर अंदर गुजरात टाइटंस आरसीबी के 6 विकेट चटका चुके थे, लेकिन आरसीबी के लिए यह टारगेट ज्यादा बड़ा नहीं था और बड़े ही आसानी से इस मुकाबले को जीत लिया। आरसीबी की इस जीत से गुजरात का प्लेऑफ में जाना लगभग नामुमकिन सा हो गया है। आरसीबी की जीत से एक तरफ जहां सभी खुश थे, तो वही हार के बाद गुजरात के हेड कोच Ashish Nehra काफी ज्यादा नाराज थे। Gt की हार के बाद बीच मैदान में ही गुजरात के कप्तान shubhman गिल पर बरस गए और उन्हें खरी खोटी सुना दी, जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आपकी राय में टॉप 4 टीम कौन सी जाएगी प्लेऑफ में? कमेंट करके अपनी राय जरूर दे। देखते हैं इस बार फैंस किसे प्लेऑफ में देखना चाहते हैं।